गाइस, यदि आप umbrella light या softbox दोनों में कंफ्यूज हैं कि कौन सा light लेना चाहिए वीडियो बनाने के लिए, एंड मैं खास करके बताने वाला हूं कि आप YouTube के लिए वीडियो बनाने के लिए सोच रहे हैं और उसके लिए light फाइंड कर रहे हैं तो कौन सा आपको लेना चाहिए, umbrella light लेना चाहिए या फिर softbox लेना चाहिए। यहाँ पर जो umbrella light लगा है इसमें एक हज़ार वाट का हाइलोजन लगा हुआ है एंड जो यहाँ पर softbox है इसमें पचास वाट का एलईडी बल्ब लगा हुआ है और एक वॉर्म नाइन वाट का एलईडी बल्ब लगा हुआ है। तो दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है एंड दोनों ही अपनी अपनी जगह पर सही है। बट यदि आप YouTube के लिए वीडियो बनाने के लिए अगर light लेना चाहते हैं तो softbox लेना, umbrella light मत लेना। मैं सिंपल सा आपको सीधे सीधे बता देता हूँ कि क्यों नहीं लेना चाहिए। पहली बात तो यदि आप इस तरीके का light लेंगे जिसमें हाइलोजन लगा होता है तो बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आएगा एंड जो इसमें हीट एक्सपोर्ट होता है बहुत ज़्यादा होता है। मतलब यदि आपका रूम छोटा है एंड बंद है पूरा तो इतना ज़्यादा हीट इसमें होगा कि आप परेशान हो जाएंगे। और इसी जगह पर यदि आप एलईडी बल्ब वाला यूज करेंगे तो सही रहेगा। लेकिन एक और प्रॉब्लम होता है कि जब आप इस umbrella light को यूज करेंगे तो इसका जो light आता है इधर सॉफ्ट बन के, तो जो इसका रिंग है, जिस रिंग से यह छाता पूरा फैलता है, इसका इफ़ेक्ट यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा आता है। शायद हो सकता है आपको दिखाई ना दे, बट आता है, कैमरे में नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन जब आप ऐसे नॉर्मल देखेंगे तो दिखाई देगा। तो यही है कि यदि आप softbox लेंगे या फिर रिंग light लेंगे तो इसमें प्रॉब्लम होता है। और ऐसा नहीं है कि softbox में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो यहाँ पर बल्ब लगा होता है बड़ा सा, इसके साथ आता है, अगर उस टाइप का लेंगे softbox तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन वही है कि वह बहुत ज़्यादा महंगा आएगा, बारह तेरह हज़ार रुपये आपको खर्चा करना पड़ेगा। एंड आपको umbrella light जो है ढाई तीन हज़ार रुपये में आपका हो जाता है। लेकिन प्रॉब्लम यही आएगा कि जो ये आपका रिंग है, यह रिंग आपके फेस पे या फिर आपके वीडियो के बैकग्राउंड में कहीं ना कहीं शैडो मारता है। लेकिन यदि आप इसको स्टेज पर लगाना चाहते हैं या फिर आउटडोर कहीं पर शूट कर रहे हैं और इसको बहुत ऊपर लगाना चाहते हैं तो इसका इफेक्ट नहीं आएगा। बट छोटे रूम में आप पास में ही बैठ करके शूट करते हैं, जैसे कि मेरा यहाँ पे चेयर है एंड यहाँ पर मैं अगर umbrella light को ऑन करके यहाँ पर बैठ करके शूट करूँ तो एक प्रॉब्लम आता है, बहुत बड़ा प्रॉब्लम आता है इसका। एंड यदि आप, आप कुछ इस तरीके से देखेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का आपको मिल जाता है। यहाँ से इसको टिल्ट कर सकते हैं, हाइट एडजस्ट कर सकते हैं। एंड umbrella light लें या फिर softbox लें, दोनों के लिए अच्छा ट्राइपॉड लेना बहुत ही ज़रूरी है। क्योंकि यदि जो इस तरीके का ट्राइपॉड आता है, यह सेवन फीट का ट्राइपॉड है, I think यह चार साढ़े चार सौ रुपये के अराउंड मिला था मुझे। इस तरीके के ट्राइपॉड पर यह soft box and ring light नहीं टिकेगा, आपको हैवी ट्राइपॉड लेना होगा। ये जो ट्राइपॉड है I think nine feet का है और बहुत हैवी है। मतलब अगर मैं इस पर पैर रख करके खड़ा भी हो जाऊं तो ऐसा नहीं है कि टूट जाएगा, बहुत ज़्यादा मजबूत है। तो इस तरीके का आपको लेना पड़ेगा। यदि आप नाइन फीट का ट्राइपॉड ले रहे हैं तो आपको हैवी ट्राइपॉड लेना पड़ेगा। यदि आप स्टेज पर लगाते हैं, आउटडोर शूट करते हैं तो हमेशा उसको फोल्ड करना होगा एंड फिर यूज करना होगा, कैरी करना होगा, तो हैवी रहेगा तभी चलेगा, वरना फिर टूट जाएगा। एंड अभी जो उजाला आपको दिखाई दे रहा है सिर्फ softbox से आ रहा है और इस softbox में मैंने 50 वाट का एलईडी बल्ब लगाया हुआ है। यहाँ पर कुछ इस तरीके का आपको दिखाई देगा और यहाँ पर मैं सामने से दिखाऊँ तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। एंड इतना प्रकाश आपको मिल जाता है। और मैं जब शूट करता हूँ अपने YouTube का वीडियो तो सिर्फ यही जला लेता हूँ और मेरे रूम का एक ट्यूबलाइट यहाँ पर जलता है, तो बस वही है और कोई एक्स्ट्रा light नहीं जलता है। कभी कम पड़ता है या फिर कुछ इस तरीके का शॉट लेना है जिसमें बहुत ज़्यादा light का रिक्वायरमेंट है, तो यहाँ पर मेरे पास एक ट्यूबलाइट स्टैंड में मैंने बना करके रखा है, इसमें मैं जला देता हूँ एंड इधर उजाला हो जाता है अच्छा। एंड अब इस softbox के light को मैं बंद करके umbrella light को ऑन करता हूँ। सो जो अभी को आपको यह उजाला मिल रहा है यह सिर्फ umbrella light के साथ आ रहा है। यहाँ पर मैंने softbox को बंद कर दिया है एंड आप देख सकते हैं softbox को मैंने बंद किया है एंड यहाँ पर कुछ इस तरीके का क्वालिटी मिल जाता है। बट वही है कि यदि आप हाइलोजन से शूट करेंगे तो पूरा येलो येलो आपका वीडियो आ जाएगा एंड नॉइस मतलब कुछ अजीब ढंग का वीडियो आएगा। तो इसकी जगह पर आप चाहें तो 50 वाट का एलईडी बल्ब लगा सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको अलग तरीके का एक होल्डर आता है, उसको लगाना पड़ेगा, तो आप उसको लगा करके आप यूज कर सकते हैं। सो यही है कि यदि आप soft box and umbrella light में कंफ्यूज है कि कौन सा light लेना चाहिए, तो आपको softbox में इन्वेस्ट करना चाहिए, umbrella light में नहीं। लेकिन इसी जगह पर यदि आप स्टेज शो करते हैं, आउटडोर शूट करते हैं एंड बहुत ऊपर light आपको ज़रूरत होता है लगाने का, तो आप इसको यूज कर सकते हैं क्योंकि यह सस्ता पड़ता है, यह थोड़ा सा आपको महंगा पड़ जाएगा। एंड अलग-अलग तरीके का light आता है इसमें। गोडॉक्स का मैंने छतरी अलग से लिया है, होल्डर अलग से लिया है एंड जितने भी सारे इक्विपमेंट मैंने यूज किया है सारे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। एंड इस softbox का अनबॉक्सिंग रिव्यू आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ चाहे तो चेकआउट कर सकते हैं। I hope आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। यदि कोई कन्फ्यूजन है या कोई और चीज़ पूछना चाहते हैं तो आप मेरे Instagram पर मैसेज करिए, डेफिनेटली आपको 24 घंटे के अंदर रिप्लाई मिल जाएगा। I hope आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।